भारत मता की इनकलाब वन्डे वन्डे आज यहाँ भारत के कोने कोने से दिली के कोने कोने से आयवे सभी साथियों को मेरा नमशकार, सबको मेरा प्रणाम आज आम आदमी पार्टी को बने उए पांच साल पूरे हुए इस उपलक्ष में सभी देश वासियों को इस देश के सभी आम लोगों को मैं बहुत बहुत तहे दिल से बढ़ाई देना चाहता हूँ आज ही के दिन 1949 में समविधान बनके तयार हुआ था इस उपलक्ष पे मैं बाबा साब अमबेड कर को नमन करता हूँ जिनोंने दुनिया का सबसे बहतरीन और सबसे खुबसूरत समविधान हमारे देश को दिया आज ही के दिन कुछ वर्ष पहले मुंबई में आतंक वादियों ने हमला किया था इस हमले में जितने लोग शहीद हुए उन शहीदों को भी मैं सर जुका के नमन करता हूँ दोस्तों आज रामलीला मैदान में आकर पुराने दिन याद आ गए वोई वाली स्टेज हुआ करती थी अन्ना हजारे जी बैठा करते थे वहाँ पे उनका अंशन चला करता था इस देश के हजारों लाखों करोडों लोग सडक पे थे इस देश के लोग क्या मांग रहे थे एक छोटी सी चीज मांग रहे थे इस देश के लोग कह रहे थे एक कानून बना दो जनलोग पल बिल पास कर दो एक ऐसा कानून बना दो कि अगर कोई भरष्टा चार करे तो उसको जेल होनी चाहिए बताओ क्या गलत कह रहे थे हजारों हजारों करोडों लोग सडकों के उपर उतरे सारी पार्टियों से हाद जोड के विंती की, सारे नेताओं से हाद जोड के विंती की उन्होंने संसद सत्र भी बुलाया लेकिन इस देश के लोगों की बात नहीं मानी मजाक उड़ाया इस देश के आम आदमी का इन सारे नेताओं ने इन सारी पार्टियों ने इस देश के आम आदमी का मजाक उड़ाया बोले अगर हिम्मत है तो खुदी चुनाव लड़लो खुदी संसद में आजाओ खुदी लोगपल बिल पास कर दो बहुत गिड़ गिड़ाया ये आम आदमी इस देश का आम आदमी बहुत गिड़ गिड़ाया इन नेताओं के सामने पार्टियों के सामने कि जी मेरे को चुनाव नहीं लड़ना था चुनाव तो आपका काम है हमारे पास तो पैसे भी नहीं है चुनाव लड़ने के ये कानून बना दो हम अपने घर चले जाएंगे ब्रश्टाचारियों को सजा दे दो हम अपने घर चले जाएंगे ये नेता नहीं माने ये नेता नहीं माने हार के जैसे वो महभारत में कहानी है कि सारे पांडव दुरियोधन के पास गए बोले जी पांच गाउं दे दो दुरियोधन बोला सुई की नोक के बराबर एक जमीन का टुकड़ा भी नहीं दूँगा पांच गाउं तो बहुत बड़ी बात है उसी तरह से इस देश के आम आदमी ने इन नेताओं से मांगा कि एक लोक पल बिल बना दो इन्होंने नहीं मानी हार के इस देश के लोग इकठे हो गए इस देश का आम आदमी इकठा हो गया जब कुछ नहीं बचा तो आम आदमी ने इकठे हो के इस देश के लोगों ने इकठे हो के एक अपनी पार्टी बना लिया आम आदमी पार्टी और जो कभी चुनाव नहीं लड़े थे, जिनको पॉलिटिक्स की स्पेलिंग नहीं आती थी, राजनीती लिखनी नहीं आती थी, ऐसे सारे फक्कड आदमी एरे गेरे सारे इकठे हो लिए, जैसे वो शिवजी की बरात होती है, उसमें सारे इकठे हो लिए, और एक आम आदमी पार्टी बन गई, आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ी, आम आदमी चुनाव लड़ा, और इस देश के आम आदमियों ने सारी पार्टियों को अरादिया, सारे नेताओं को अरादिया, सब की राजनीती खतम कर दे, पहले ही चुनाओं में, आम आदमी की सरकार बन गई, 49 दिन की सरकार और क्या जलवा था उस सरकार का गलत तो नहीं कहा रहा भाई साथ सारा देश याद करता है उस 49 दिन की सरकार को 49 दिन की सरकार को याद करके कहते है जी ब्रश्टाचार खतम हो गया था 49 दिन में दिल्ली से खतम हुआ था की नहीं हुआ था ब्रश्टाचार खतम हो गया था आम आदमी ने करके दिखा दिया जो सत्तर साल में नेता नहीं कर पाई सत्तर साल में पार्टियां नहीं कर पाई छोटे से आम आदमी ने करके दिखा दिया उननचास दिन में करके दिया थे आप ब्रश्टाचार खतम कर दिया लोग बताते हैं ट्रैफिक पे पुलिस वालों ने पैसे लेने बंद कर दिये किसी भी दफ्तर में जाते थे पैसे लेने बंद कर दिये यू मिंटों में काम करते थे यू मिंटों में और इस देश का जो सबसे ताकतवर आदमी है इस देश का जो सबसे अमीर आदमी है इस देश का जो सबसे बड़ा उद्योगपती है जिसका नाम लेने में बड़े बड़े नेताओं की जीब लड़ खड़ाती है उसके खिलाफ है फायर कर दी आम आदमी ने छोटी बात नहीं थी वाई साथ और जैसे ये फायर करी इनके नौर्थ व्लोक की दिवारे का अपने लगी साथ व्लोक की दिवारे का अपने लगी राष्ट्रपती भवन की संसद की दिवारे का अपने लगी क्या हो गया ये क्या हो गया जनलोग पल बिल पास नहीं हो पाया 49 जाइस दिन के बाद सरकार को इस्तीँफा देना पड़ा और जैसे ही स्तीफा दिया मेरको कई लोगों ने आके बताया रेडी पट्री वालों बोले जी वो आये फिर बोले वो 49 ज़ंचेज दिन के भी पैसे दो अब बुलाओ अपने केजरिवाल को उन्हेंचास दिन के भी पैसे ले लिए तब जनता ने कसम खाई कि आम आदमी को वापस लेके आएंगे और इस बार तो पूरा बहुमत देंगे ऐसा बहुमत देंगे कि सारों का सफाया कर देंगे दुबारा चुना हुए सत्तर में से सड़ सट सीट आई अब यह घबरा गई सारी पार्टियां घबरा गई इन्होंने सोचा अगर यह आम आदमी खड़ा हो गया इस देश का अगर यह आम आदमी यह फक्कड आदमी अगर इस देश का खड़ा हो गया तो यह सारी पार्टिया खतम हो जाएंगे, इनकी सब की राजनिती खतम हो जाएगे, तो उन्होंने मन बनाया इनको कुछलो, खतम करदो इनको, नेस्त नाबूद करदो इनको, इन्होंने सारी एजंसिया छोड़ दी, इन्होंने इंकम टैक्स वाले पीछे छोड़ दी हमारे पीछे, हमारे जितने ड पे आठ मुकद में चल रहे हैं हमारे बीस विधायकों को उठाके जेल के अंदर डाल दिया हमारा होसला नहीं तोड़ पाए लेकिन यह लोग कि सब कुछ करके देख लिया इनों ने इंकम टैक्स छोड़ दिया इडी छोड़ दिया पुलिस वाले छोड़ दिये मेरे घर पे मेरे अफिस में चाहता मारा मनीश के घर पर साथ गंते तih किस diso दिया की बताओ सबसे बड़ा छोर इनको मनी थिसो दिया राता पूरे देश सब क् Hub document इनों एंटी करॉप्शन ब्रांच जिसके जरिये हम ब्रश्टाचारियों को जेल भेजा करते थे एक दिन केंद्र सरकार ने पेरा मिलिटरी फोर्स भेज के एंटी करॉप्शन ब्रांच की बिल्डिंग पे कबजा कर लिया मुझे लगता है भारत के इतिहास में ये पहला मौका होगा जब केंद्र सरकार ने अपनी पेरा मिलिटरी फोर्स भेज के किसी राज्य सरकार की किसी बिल्डिंग के उपर कबजा करा हूँ ऐसे है जैसे इन्होंने कोई भारत और पाकिस्तान कर दिया इन लोगों इन्होंने हमारी एंटि करप्शन ब्रांच पे कबजा कर लिया हमारी सारी पावर छीन ली आजाद भारत के इतिहास में ये पहला मौका होगा कि किसी रज्य का मुख्यमंत्री एक चपरासी की अपॉइंटमेंट नहीं कर सकता एक चपरासी की ट्रांसफर नहीं कर सकता सारी पावर छीन ली हम लोगों की लेकिन फिर भी दोस्तों पिछले तीन साल के अंदर जो आपकी सरकार ने आम आदमी ने करके दिखा दिया मैं चैलेंज कर सकता हूं सतर साल में किसी भी पार्टी की सरकार ने इतना काम नहीं करके दिखाया हुगा पिछले तीन साल की सरकार दिल्ली में जब पिछले तीन साल में सरकार चली है ये किसी क्रांती से कमनी है क्रांती कारी काम हुए जी पिछले तीन साल में इमानदारी के साथ जो तीन साल में काम हुए है दिल्ली में आज सबसे सस्ती विजली पूरे देश में सबसे सस्ती विजली दिल्ली के अंदर मिल रही है दिल्ली के लोगों को पानी मुफ्त मिल रहा है दिल्ली के घर घर के अंदर हमने पानी पहुचाया 309 कोलोनियों में पाइपलाइन बिछा दी दिल्ली के अस्पतालों में फ्री दवाईयां मिल रही हैं दिल्ली के अस्पतालों में फ्री टेस्ट हो रहे हैं दिल्ली के सरकारी स्कूलों का काया कलप हो गया आंगनवाडी वर्कर की तंखा दुगनी कर दी मिनिमम वेज में 40 प्रतिशत बढ़ोतरी कर दी गैस टीचरों की तंखा दुगनी कर दी, pension बढ़ा के धाए जार रुपे महीना कर दी, इतने काम कर दिये, इतने काम कर दिये, इतने काम कर दिये मैं सोच रहा था अगर दिल्ली में बिजली इतनी सस्ती हो सकती है मध्यपरदेश में क्यों नहीं हो सकती राजस्थान में क्यों नहीं हो सकती 36 गड़ में क्यों नहीं हो सकती करनाटका में क्यों नहीं हो सकती बाकी राज्यों में क्यों नहीं हो सकती अगर दिल्ली के अंदर इतनी ज्यादा पेंशन मिल सकती है, दिल्ली में पानी मुफ्त हो सकता है, दिल्ली के सरकारी स्कूल ठीक हो सकते हैं, बाकि राजियों में क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि दिल्ली के अंदर आम आदमी की सरकार है, बाकि राजियों में नेताओं की और पार्टियों की सरकार है, आम आदमी आम आदमी की तकलीफ समझता है जी, आम आदमी को पता है, मैं आपको धारन देता हूँ, दिल्ली में अगर आप 400 यूनिट बिजली इस्तेमाल करते हो, आपका बिजली का भी लाता है 1280 रुपए, एहमदाबाद में गुजरात में अगर आप 400 यूनिट बिजली इ इस्तेमाल करते हो आपका बिजली का भी लाता है चार हजार रुपए एक आम आदमी समझता है कि 2800 रुपए और 1280 रुपए में कितना फरक है अगर यह डेड़ अजार हजार डेड़ अजार रुपए बच जाए तो बच्चे को अच्छे स्कूल में पढ़ा सकते हैं दिल्ली में आम आदमी की सरकार है बाकी राज्यों में पार्टियों की और नेताओं की सरकार है यह सबसे बड़ा फरक है दोस्तों कहां से आ रहा है यह पैसा हमारे पास हमारे से पहले कांग्रेस की सरकार है थी बीजेपी की सरकार है थी जब भी उनके पास जाते थे कहते थे पैसा पैसा नहीं है पैसा नहीं है आज दिल्ली की सरकार आम आदमी की सरकार सारे काम कर रही है इतने काम कर रही है कहां से पैसा रहा है यह इमांदार राजनीती का कमाल है और जितने बच्चों को अच्छी शिक्षा मिल रही है आज दिल्ली के सरकारी स्कूलों में एक एक बच्च कर लेना देश को मत भूल जाना तुम लोग जितने लोगों को फ्री दवाईयं मिल रही है फ्री टेस्ट हो रहे हैं उन सब को मैं कहना चाहता हूं यह देश का पैसा है जितने लोगों को फ्री टेस्ट और फ्री दवाईयं मिल रही है कुछ भी हो जाए देश को मत भूल जान आदेश आपके लिए इतना कुछ कर रहा है दोस्तों आम आदमी ने आने के बाद राजनीती के पैमाने बदल दिये जैसा भी कई सारे लोगों ने बताया रेड लाइट सारी सरकारी गाड़ियों से रेड लाइट अटा दी पहले दिल्ली में अटी फिर उत्तर प्रदेश में अलान हुआ फिर पंजाब में अलान हुआ और फिर भारत सरकार ने भी शायद अलान कर आए कि सारी गाड़ियों से मैं बार बार कहता था हम राजनीती करने नहीं आए हम नेपोले नहीं है कि हर राज्य जीतना हमारा मकसद है हम राजनीती बदलने के लिए आए हैं अगर हम से सीख के या हमारे दबाव में दूसरी पार्टी अपनी राजनीती बदलना चालू कर दे हमारी जरूरती नहीं पड़ेगी आम आदमी पार्टी के जरूरती नहीं पड़ेगी सबसे बड़ा काम आम आदमी की सरकार ने ये किया कि एक विश्वास पैदा किया आम आदमी के अंदर कि एक आम आदमी छोटा आदमी भक्कड आदमी वो भी चुनाव लड़ सकता है और चुनाव जीत सकता है पहले किसी भी घर में चर्चा होती थी कहते थे राजनीती और चुनाव तो गुंडों का काम है अब ये राजनीती में आना भी पवित्र काम हो गया, समाज सेवा का काम हो गया है इमानदारी से चुनाव लड़के दिखाए, कम पैसों में लड़के दिखाए और चुनाव जीत के दिखाए और तीन साल तक दिल्ली के अंदर इमानदारी से दिल्ली की सरकार चला के दिखाए दोस्तों आज देश बहुत कठिन परिस्थितियों से गुर जर रहा है चारों तरफ देश को बाटने की कोशिश की जा रही है हिंदूओं को मुसल्मानों से लड़ाने की कोशिश की जा रही है मुसल्मानों को हिंदूओं से लड़ाने की कोशिश की जा रही है मैं यह सोच रहा था पाकिस्तान का सबसे बड़ा मकसद क्या हो सकता है पाकिस्तान का सबसे बड़ा सपना क्या हो सकता है पाकिस्तान का सबसे बड़ा सपना हो सकता है कि हिंदुस्तान को हिंदू और मुसल्मान के नाम पे बाट दो अगर हिंदुस्तान हिंदू और मुसल्मान के नाम पे बट गया हिंदुस्तान कमजोर हो जाएगा और पाकिस्तान के लिए हिंदुस्तान पे कब्जा करना असान हो जाएगा जो लोग इस देश को हिंदु और मुसल्मान के नाम पे बाट रहे हैं वो आई एसाई के एजेंट हैं वो राश्ट्र भक्त के चोले के अंदर देश द्रोही हैं और यह लोग देश को कमजोर करना चाहते हैं जो सपने पाकिस्तान देख रहा है जो काम आयस साई सतर साल में नहीं कर पाई वो भारत्यजंता पार्टी ने तीन साल के नदर करके दिखा दिया दोस्तों मेरी आप लोगों से गुजारिश है जब भी कभी ऐसा मौका आए कि पार्टी के और देश के हितों के बीच में विरोधा भास हो अगर पार्टी के हित और देश के हित आपस में टकराते हो पार्टी को भूल जाना देश के लिए काम करना दोस्तो पार्टी जरूरी नहीं है देश जरूरी है आज सुबह से बहुत सारे बीजेपी, कॉंग्रेस, कई पार्टियों के लोगों के आम लोगों के खूब बधाई संदेश आ रहे हैं पूरे देश का आम आदमी चाहिए वो किसी भी पार्टी का हो उसके मन के अंदर दिल्ली की आम आदमी की जो सरकार है उसने जो काम की है उसके लिए श्रद्धा है उसके लिए उसके मन में बहुत रेस्पेक्ट है सब लोग ये कह रहे हैं कि दिल्ली की आम आदमी की सरकार ने जो करके दिखाया वो आज तक किसे ने नहीं किया सब लोग सोचने पे मजबूर हैं बीजेपी वाले भी सोचने पे मजबूर हैं कॉंग्रेस वाले भी सोचने पे मजबूर हैं और मुझे पूरा यकीन है दोस्तों धीरे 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 इस देश के 120 करोड़ लोग ये सारे मिलके आम आदमी पार्टी बनाएंगे दोस्तों आप लोग 16 अगस्त, 2011 को रामलीला मैदान में कठ्थे हुए थे, हम लोग इकठ्थे हुए थे, UPA के भ्रष्टाचार के खिलाफ, Congress नहीं तना भ्रष्टाचार कर दिया था, 2G Scam, Koela Scam, Commonwealth Games, ये आम आदमी की ताकत थी, आप लोगों की ताकत थी, कि 2014 के अंदर Congress को मुखी खानी पड़ी, लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ उसका फाइदा क्या हुआ, आज भी बीजेपी के सरकार है, ये भी उतने घोटाले कर रही है, राफिल डील स्केम, बिड़ला डाइरी, पनामा पेपर, सहारा डाइरी, व्यापम स्केम, लिस्ट लगी हुए है सारे स्केमों की दोस्तों, बीजेपी जितनी कॉंग्रेस भरषती, उसकी बाप निकली बीजेपी, और इनके टाइम में तो दोस्तों, जज भी सुरक्षित नहीं है, अभी थोड़े दिन पहले सुनने को मिला, कि जज लोया, जो कि अमित शाह का मुकदमा देख रहे थे, उनको ऐसे सरकम्स्टांसेज के अंदर मारा गया, वो ऐसे सरकम्स्टांसेज के अंदर मिले, मरे हुए, कि एक शक होता है कि उनको मारा गया था, उनका कतल किया गया था, कि वो खुद मरे थे, दोस्तों, मुझे लगता है, जैसे आप लोगों ने कॉंग्रेस को खाड के फेका था, इस देश के आम आदम को दुबारा खड़ा होना पड़ेगा, कुछ दिन के बाद गुजरात के चुनावें, कुछ दिन के बाद गुजरात के चुनावें, पूरे देश की टक्टकी लगी हुए गुजरात के चुनावें, सारा देश दुखी है जी एस्ती ने नोट बंदी ने लोगों की कमर तोड़ के रख दी लोगों की नौकरियां जा रही है व्यापारी नराजे, किसान नराजे, युवा नराजे सारे लोग गुजरात की तरफ देख रहे हैं और भगवान से दुआ कर रहे हैं कि किसी तरह से बीजे पहारे मैं आज इस मंच से गुजरात के लोगों से अपील करना चाहता हूँ कि सारे देश की तरफ देखना आप सारे देश की ओवार सारे देश की तमन्ना पूरी कर सकते हो जिस दिन वोट डालने जाओ ऐसे केंडिडेट को वोट डालना ऐसी पार्टी को वोट डालना जो वहाँ पर बीजेपी को हरा सके बीजेपी को हराना हमारा मकसद है कई पर आदमी पार्टी जीत रही हो तो आदमी पार्टी को दे देना कोई और पार्टी जीत रही हो उसको दे देना लेकिन बीजेपी को हराना हमारा मकसद है यह सबसे important है दोस्तो 2011 में हम सब लोग यहाँ पे भरष्टा चार मुक्त भारत का सपना लेके कठे हुए थे लेकिन आज भी भारत भरष्टा चार मुक्त नहीं हुआ आज हम सब लोग यहाँ से प्रन लेके वापस जाएंगे जब तक भारत भरष्टा चार मुक्त नहीं हो जाता हम चैन से नहीं बैठेंगे जब तक एक एक बच्चा इस देश का पड़ लिखनी जाता हम चैन से नहीं बैठेंगे जब तक एक एक गरीब को रोटी, कपड़ा और मकान नसीब नहीं हो जाता हम चैन से नहीं बैठेंगे जब तक इस देश में किसान आत्म हत्या करनी बंद नी कर देते हम चैन से नहीं बैठेंगे जब तक व्यापारी और उद्योगपती इमानदारी से शुक्ष चैन से व्यापार नी कर सकते हम चैन से नहीं बैठेंगे जब तक महिलाएं और लड़कियां बेखाफ बिना डर के सड़कों पे घूम नहीं सकती अपने घर से नहीं निकल सकती हम चैन से नहीं बैठेंगे जब तक हमारे सैनिकों को बिना पानी वाली डाल के लिए लड़ना पड़ेगा हम चैन से नहीं बैठेंगे और जब तक पाकिस्तान के गलत कारनामों का मुतोड जवाब नहीं दे दिया जाता हम चैन से नहीं बैठेंगे और इसके लिए अगर हमें अपनी जान भी देनी पड़े तो जान कुर्बान करने के लिए तैयार है दोस्तो भारत मता की